Hey guys, welcome back my channel educational rkpoint। तो चलिए आपको जो प्रिकॉशन आपको क्या करने हैं, क्या नहीं करने हैं, आपको लेके क्या जाने हैं, क्या नहीं जाने हैं, उन सब का इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो फटाफट इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए एंड घंटी वाले छोटे से बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए। तो देखिए क्या क्या आपको लेकर जाना है, ध्यानपूर्वक सुनिएगा ताकि बाद में आपको दिक्कत ना हो। काले, नीले या काले बॉल पेन आपको लेकर जाना है और प्रश्न जो आपके होंगे सभी एमसीक्यू टाइप होंगे, यानी कि वस्तु ऑब्जेक्टिव टाइप होंगे। और आपके सामने ओएमआर सीट देगा और देखो एक कार्बन कॉपी भी मिलता है, वो भी हम आपको दिखाएंगे। अगर मेरा प्रीवियस वीडियो अगर आप देखना चाहते हो देख लीजिएगा। कार्बन कॉपी भी मिलता है, जिससे क्या हो कि आप वहाँ पे आप कौन से आंसर्स किए हो, कैसे आंसर्स किए हो, उसमें सब मेंशन रहता है। फिर देखिएगा वहाँ पे आपके चार विकल्प रहेंगे और याद रखिएगा एग्जाम में परीक्षा केंद्र में mobile, laptop, camera, calculator, electronic उपकरण नहीं ले जा आप सकते हैं। पेंसिल्स है, अगर आपको ले जाना है तो ले जाइए, पेंसिल, रबर, कटर जो भी है ये सब ले जा सकते हैं। फिर है आवेश पत्र, यहाँ जो प्रवेश पत्र है उसको सुरक्षित रखिए, बहुत ही अच्छे से ध्यानपूर्वक संभाल के ले जाइएगा। समझिए कि ये गोल्ड है जो हमको प्रवेश दिलाएगा, इस तरीके से संभाल कर ले जाइएगा। नामांकन के समय इसकी मांग की जाएगी। ये जो आपका जो है ना, तो इसलिए मैं बार बार कह रही हूँ फोटो कॉपी कराकर घर में एक्स्ट्रा रख लेना। और वो जो साइन वाला जो देगा वहाँ से एक साइन वाला आपको मिलेगा, ले लेना। ऐसा नहीं कि सब जाकर दे देना, ले लेना साइन वाला। वही साइन वाला जब आपका एडमिशन होगा उस टाइम क्या होगा, उसकी ज़रूरत होगी। फिर ओएमआर पर पहले पढ़िएगा अच्छे से कि क्या लिखा हुआ है क्या नहीं लिखा हुआ है, उसके बाद ही ध्यानपूर्वक भरिएगा, क्योंकि वाइटनर वहाँ यूज नहीं होता है। केंद्र पर निर्धारित नौ बजे तक उपस्थित आपको चले जाना है। बहुत ज़्यादा आपको लेट हुआ तो दस पचास, दस पचास के बाद आपको एंट्री नहीं दी जाएगी। नेक्स्ट है प्रवेश, प्रवेश पत्र में दो प्रति डाउनलोड करना है, वो ऑलरेडी हो जाएगा। दो प्रति है, एक में इंस्ट्रक्शन एक बिना इंस्ट्रक्शन का आता है, तो वो डाउनलोड आपको करना है। अगर फोटो नहीं है वहाँ पे, जैसे कि प्रवेश पत्र में आपका एडमिट कार्ड में आपका फ़ोटो नहीं है, तो फिर आप फ़ोटो लेकर जाओगे और दोनों प्रति पर रंगीन फ़ोटो के स्थान पर चिपकाएंगे, वैसे फ़ोटो रहता ही है। अपनी पहचान के लिए आपको आधार कार्ड, मतदाता पत्र यानी कि voter ID, DL, driving licence, कुछ भी आप अपने साथ ले जा सकते हैं। परीक्षा की अवधि ग्यारह बजे से लेकर एक बजे तक होगा। परीक्षा केंद्र पर मास्क पहनकर अनिवार्य है आना, तो कृपया कर आपके पास मास्क नहीं है तो मास्क ले लीजिए, क्योंकि फिर से कोविड नाइन्टीन बढ़ रहा है, तो मास्क पहनकर जाना एकदम अनिवार्य है।
फिर यहाँ पे ऑल इंस्ट्रक्शन रिलेटेड वहाँ पे इंस्ट्रक्शन दिए जाएंगे। परीक्षा केंद्र पर किसी भी कदाचार में संलिप्त पाए गए तो आपकी दावेदारी रद्द हो जाएगी। दूसरी बात कि सेंटर पर आप लोग के सवाल, कुछ एक्स्ट्रा सवाल कि बैग रखने दिया जाता है या नहीं, तो भाई वहाँ बैग रखने दिया जाता है, इसके लिए टेंशन मत लीजिए। किसी किसी सेंटर पर ऐसा होता है कि आपको बैग नहीं रखने दिया जाएगा, तो बैग में ऐसा कीमती सामान रखिए ही ना आप। मोबाइल है, मोबाइल वहाँ पे जमा करने का सिस्टम रहता है, लेकिन हर सेंटर पर नहीं रहता है, ये भी याद रखिए। कुछ सेंटर्स वाले आपसे पैसे भी मांग सकते हैं रखने को, तो ये ध्यान से ये सारी चीज़ें। घड़ी है तो घड़ी पहनकर अगर जाने देगा, नॉर्मल वॉच, ऐसा नहीं कि स्मार्ट वॉच ले लो, वैसे लिखा हुआ है इसमें घड़ी नहीं तो नहीं, तो जाने देगा तो ठीक, नहीं जाने देगा तो वहाँ पे खोल लीजिएगा, तो वहाँ आपके पास घड़ी लगा रहेगा। अगर नहीं लगा है तो आप डिमांड करो कि हाँ मुझे घड़ी यहाँ पे लगा दीजिए, ठीक है। तो I hope so कि आपको ये सारी जानकारी समझ में आ गई होगी। अगर नहीं आई हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। Thank you for watching us my videos.